दोस्तों, आज मैं आकस्मिक धन प्राप्ति की इन्द्राणी साधना आप सभी को बताने जा रहा हूँ। इस साधना को मैंने आज से लगभग 20 साल पहले करा था। मैंने बहुत कम उम्र में ही मंत्र साधनाओं के क्षेत्र में अपनी खोज प्रारंभ कर दी थी। इस साधना का ज़बरदस्त प्रभाव मैंने स्वयं देखा है और मैंने इस मंत्र को लगभग 6-7 लोगों को दिया है और सभी को आश्चर्यचकित कर देने वाले अनुभव हुए। आकस्मिक धन का मतलब होता है अचानक से धन प्राप्त होना, जिस धन की कोई उम्मीद ना हो, जिसके लिए ज़्यादा मेहनत भी ना करी हो और जो बिना किसी प्रयास के अचानक से मिल जाए। जैसे किसी की लॉटरी लग जाना, अचानक किसी से गिफ्ट में कुछ धन प्राप्त होना, ये सब आकस्मिक धन होता है। और जिनकी जन्म कुंडली में ऐसे योग जितने प्रबल होते हैं उनको उतना अधिक लाभ होता है। पर जिनके भाग्य में या कुंडली में ऐसा कुछ नहीं मिलना लिखा होता, वो प्रयास तो करते हैं पर कुछ लाभ नहीं होता। तो ऐसी स्थिति के लिए हमारे प्राचीन ऋषि मुनियों ने मंत्र साधनाएं बताई हैं, जो व्यक्ति अगर करता है तो उसके भाग्य में परिवर्तन होना शुरू हो जाता है। और साधना के माध्यम से जब वो दैविक शक्ति प्रसन्न होती है तो कई प्रकार से आकस्मिक धन प्राप्ति होने लगती है। तो ऐसी साधनाएं तो शास्त्रों में बहुत मिल जाएंगी, पर जो मैंने करी उसका अनुभव आप सभी को बता रहा हूँ। इस साधना के मंत्र की मात्र 5 मालाएं मैं नित्य रात्रि में जप करता था। साधना 9 दिनों की थी, पर 9 दिन में तो कुछ पता नहीं चला, तो मैंने साधना बंद नहीं करी और आगे भी नित्य 5 माला जप करने लग गया। तो ऐसा करते हुए शायद 10-12 दिन हुए होंगे, तो मुझे अचानक सड़क पर चलते हुए 1 रुपये का सिक्का मिला। तो मैंने उसे उठाकर जेब में रख लिया। मैंने सोचा है तो ये भी आकस्मिक धन ही, लेकिन बहुत कम है। तो खैर मैंने अपनी साधना बंद नहीं करी और मैं नित्य रात्रि में 5 माला करता रहा। फिर 2 दिन बाद मुझे 10 रुपये का नोट अचानक से सड़क पर चलते हुए दिखा। मैंने उसे भी उठाकर जेब में रख लिया। फिर उसी दिन मुझे बस से कहीं जाना था, तो टिकट लेकर मैं जैसे ही बस में बैठा, मैंने देखा मेरे बगल की खाली सीट पर 10-10 रुपये के 3-4 नोट पड़े हैं और कुछ सिक्के भी पड़े हैं। मैंने सोचा शायद ये भी साधना का प्रभाव होगा, तो मैंने वो रुपए भी उठाकर अपनी जेब में रख लिए। फिर अगले दिन जब मैं किसी काम से घर से कहीं बाहर गया और जब शाम को घर वापस लौटा तो घर की सीढ़ियों पर 100 रुपये का नोट पड़ा मिला। मैं सेकंड फ्लोर पर रहता था, तो अभी कुछ ही सीढ़ियाँ चढ़ी थी, तो मैंने बिल्कुल सीढ़ियों के बीच में 100 रुपये का नोट पड़ा हुआ दिखा। तो ऐसे 3-4 दिन तक रोज़ ही सीढ़ियों पर 50 रुपये 100 रुपये के नोट मिलने लग गए। मुझे आश्चर्य और भी अधिक तब हुआ जब साधना के दौरान ही मेरी माताजी को घर की बालकनी के कोने में 100 रुपये पड़े मिले। यहाँ तक कि मेरी सिस्टर को भी सीढ़ियों पर पैसे मिलने लग गए। मुझे आश्चर्य हो रहा था कि साधना तो सिर्फ मैं कर रहा हूँ और इसका प्रभाव और चमत्कार घर वालों के साथ भी होने लग गया है। तो मैंने इस साधना को नित्य 5 माला करते हुए लगभग 3 महीने तक करा।
और मुझे इसी प्रकार से नित्य अचानक धन मिलता रहा। कभी सड़क पर, कभी बस में, कभी सीढ़ियों पर, कभी घर की बालकनी में, कभी छत पर। मुझे समझ नहीं आता था ये कहाँ से प्रकट हो जाता है। तो लगभग 3 महीने के बाद मुझे कुछ अन्य साधना करनी थी और मुझे समय की कमी महसूस हो रही थी, तो फिर मैंने ये साधना बंद कर दी। साधना बंद करने के बाद कुछ समय तक तो इसका प्रभाव मुझे मिलता रहा, फिर स्थिति सामान्य हो गई। फिर मैंने कुछ समय बाद यही साधना अपने पिताजी को दी ताकि वो भी कुछ मंत्र का चमत्कार देख सकें। तो उन्होंने भी नित्य 5 माला जप करना शुरू कर दिया। साधना के कुछ दिन बाद से ही उनको भी मेरी ही तरह धन मिलने लग गया। पहले 1 रुपये मिले, फिर 10 रुपये मिले, फिर 50 रुपये, फिर 100 रुपये। और वो तो इस साधना में इतना आगे तक गए कि उनको 500 रुपये के 3 नोट यानी 1500 रुपये सड़क पर चलते हुए अचानक से मिल गए। आश्चर्य की बात तो ये है कि जब साधना नहीं चलती है तो सुबह से शाम तक जितना मर्जी गलियों में घूमते रहो, 1 रुपये का सिक्का भी नहीं मिलेगा। पर जब साधना चलती है तो धन सड़क पर या कहीं भी हमारे रास्ते में अचानक से प्रकट हो जाता है और हमारी नज़र भी उस धन पर पड़ जाती है। और उसी रास्ते से इतने सारे लोग गुजरते हैं मगर किसी को भी वो धन दिखाई नहीं देता। तो जब मेरे पिताजी जब साधना कर रहे थे तो सिर्फ उन्हें ही अचानक ऐसे धन मिल रहा था, बाकी मुझे या परिवार के अन्य सदस्यों को कोई लाभ नहीं हो रहा था। जबकि मैं साधना कर रहा था तो कुछ समय बाद मेरी सिस्टर और मेरी माताजी को भी अचानक धन मिलने लग गया था। तो ये थोड़ा सा डिफरेंस था अनुभव में। फिर मैंने यही मंत्र और भी कुछ लोगों को दिया और सभी को चमत्कारिक अनुभव हुए। तो आज मैं उसी साधना को अपने चैनल के माध्यम से दे रहा हूँ ताकि जो भी कुछ ऐसा चमत्कार देखना चाहते हैं वो इस साधना को करके इसके लाभ और अनुभव प्राप्त कर सकते हैं। इस मंत्र का मैंने कोई अनुष्ठान नहीं करा था, बस नित्य जप ही करता था, तो अनुष्ठान आवश्यक नहीं है। बाकी आप चाहें तो अनुष्ठान कर सकते हैं, इसमें कोई दोष नहीं है। इसकी विधि बहुत सरल है, किसी प्रकार के yantra की आवश्यकता नहीं है। बस इसमें संस्कारित माला की ज़रूरत पड़ती है। स्फटिक या सफ़ेद हकीक की माला जो इंद्राणी मंत्रों से सिद्ध की जाती है, ऐसी माला से जप करने से पूरी सफलता मिल पाती है। ऐसी माला आप लेकर कहीं से भी सिद्ध करवाकर साधना में इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर माला मिलने में आप सबको परेशानी हो रही है तो डिस्क्रिप्शन में Whatsapp नंबर दिया है, उस पर मैसेज करके भी आप माला मंगवा सकते हैं। उस नंबर पर कॉल मत कीजिएगा, वो सिर्फ Whatsapp नंबर है, कॉल करेंगे तो कोई नहीं उठाएगा, वो नंबर सिर्फ Whatsapp के लिए है। तो ये साधना शनिवार की रात्रि से प्रारंभ की जाती है। रात्रि के किसी भी समय से प्रारंभ कर सकते हैं। आसन कोई भी सफ़ेद रंग का, पीले रंग का या लाल रंग का आसन इस्तेमाल कर सकते हैं।
उत्तर दिशा, पूर्व दिशा या पूर्वोत्तर दिशा की तरफ मुंह करके साधना कर सकते हैं। माला को सामने रखकर उसका संक्षिप्त पूजन करेंगे। संक्षिप्त पूजन में आप पुष्प की पंखुड़ियाँ चढ़ा सकते हैं। थोड़े से अक्षत यानी जो बिना टूटे हुए चावल होते हैं वो चढ़ाएंगे। माला पर कुमकुम या चंदन का टीका लगाएं। फिर 5 माला उसी माला से जप करें। मंत्र मैं वीडियो स्क्रीन पर दे दूंगा और व्हाट्सएप डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। 5 माला जप के बाद माला को अपने सामने ही पूजा स्थान में रख दें और कोशिश यही करें कि रोज़ एक फिक्स टाइम पर ही मंत्र जप हो। तो ऐसा नित्य 5 माला करेंगे तो कुछ ही समय में आकस्मिक धन प्राप्त होना शुरू हो जाएगा। शुरू में छोटा अमाउंट ही मिलेगा, पर जैसे जैसे साधना चलती रहेगी तो आकस्मिक धन भी ज़्यादा मिलना शुरू हो जाएगा। आप उस धन का जैसा उपयोग करना चाहें वैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों ये है आज का वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है और इसी तरह की वीडियो आगे भी देखना चाहते हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर भी क्लिक कीजिए ताकि आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल सके। अभी इस चैनल पर बहुत सी चमत्कारी बातों को आप सभी के साथ शेयर करेंगे। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में।